हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का यूट्यूग चैनल इंपर्टक्ट वीडियोज में, सभी दार्शकों को हमारा नमस्कार, और अब बात करते हैं आज के दिन के बारे में, आज है 19 जनवरी 2021, और इतिहास में आज के दिन क्या कुछ खास हुआ था, अगर इस बारे में बात की जाए, तो दोस्तों आज के दिन सन 885 को जी सुब्रमर्नियम अयर का जन्म हुआ था, ये भारत के जाने माने पत्रकार और एक प्रमुख बुद्धी जीवी रहे हैं, ये हिंदू और स्वदेश मित्रम नाम से समाचार पत्र निकाले, और तमिलनाडु में राष्ट्ययता की भावना को पैदा करने की कोशिश की, इन्हों ने भारत से बिटेन में होने वाली धन की निकासी के बारे में आकड़े एकट्टे किये, और भारत में ब्रिटिश शाशन के स्वरूप की आलोजना की इसके अलावा ये भारत में लगहू उद्योगों को बढ़ावा दिये जाने के पक्ष में थे और दोस्तों आज ही के दिन सन 1935 को बंगाल में सौमित्र चेटर जी का भी जन्म हुआ ये एक जाने माने बांगला अभिनेता रहे साल 2011 में ये दादा साहिफ फाल के पुरुषकार से सम्भानित हुए और ये पहले बांगला व्यक्ति थे जिन्हें दादा साहिफ फाल के पुरुषकार मिला था और बात की जाए इनकी यादगार फिल्मों की तो उसमें अपूर संसार, तीन कन्या, देवी, चारूलता, घरे बाईरे और इसके अलावा भी कई नाम शामिल रहे और दोस्तों बात की जाए आज के दिन निधन वे व्यक्तित्व की, तो आज के दिन सन 1905 को देवेंद्र नाठ ठाकुर का निधन हुआ था, ये एक जाने माने समासुधारक रहे और इनका जन्म हुआ था, 15 मैं 817 को ततकालीन कलकत्ता जिसे की अब कोलकाता कहा जाता है इनके पिता द्वारका नाठ ठाकुर प्रख्यात विद्वान और धार्मिक नेता रहे देवेंद्र नाठ ठाकुर को अपनी दानशीलता के कारण प्रिंस की उपाधी भी हासिल हुई और ये नोबेल पुरुसकार विजेता रवेंद्र नाठ ठाकुर के पिता रहे और इसके अलावा दोस्तों आज ही के दिन सन 1996 को जाने माने उपन्यासकार, निवंदिकार, लेखक और कहानिकार रहे उपेंद्र नाठ अश्क काभी निधन हुआ इनका जन्म हुआ था 14 दिसंबर 1910 को पंजाब के जालंधर में बात की जाए पुरुसकार और उपाधियों की, तो इन्हें 1972 में सोवियत लेंड नहरु पुरुसकार और 1965 में संगीत नाठक अकादमी पुरुसकार से सम्मानित किया गया और अगर इनकी यादकार रचनाओं की बात की जाए तो उसमें गिर्ती दीवार हैं, गर्मराथ, सितारों के खेल, लोटता हुआ दिन, बड़े खिलाडी, जैपराजे, जुदाई की शाम के गीर, काले साहब, पिंजरा और इसके अलावा भी कई नाम शामिल रहे तो ये था आज के दिन का इतिहास, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, थैंक्यू